रहस्यमयी और चमत्कारिक मंदोदरी मंदिर। मंदोदरी शब्द का अर्थ बहुत ही अद्भुत है और बहुत से लोगों को मालूम भी नहीं होगा। शब्द के अर्थ के अनुसार देखा जाए तो मंद यानी पानी और उदर का अर्थ पेट, यानी सीधी भाषा में देखा जाए तो इसका अर्थ होता है कि जिसका जन्म पानी से हुआ है। तो आइए जानते हैं रहस्यमयी और चमत्कारिक मंदोदरी मंदिर। मंदोदरी मंदिर से भी एक बहुत पुरानी और रहस्यमयी सच्ची कहानी जुड़ी है। इस कहानी को सुनकर कोई भी उस पर विश्वास नहीं करेगा, लेकिन ये कोई काल्पनिक कथा नहीं बल्कि असली में घटी और दिल को दहला देने वाली घटना है। कहानी के मुताबिक बेटकी गांव में पानी का एक बूंद भी मिलना मुश्किल था, लेकिन कौन बता सकता है कब कहाँ और क्या चमत्कार हो जाए। वैसा ही कुछ इस गांव और मंदिर के लोगों के साथ हुआ। गांव के लोगों को पानी देने के लिए खुद जल की देवी प्रकट हुई और उन सब को कुछ ऐसा आशीर्वाद दिया जिसके कारण उन्हें आज भी पानी की कमी महसूस नहीं होती। यहाँ के गांव के लोगों को झरने का पानी हमेशा के लिए मिलता रहे, इसलिए बहुत साल पहले यहाँ लोगों ने अपने बच्चों की कुर्बानी दे दी। उन्हीं बच्चों के बलिदान के खातिर मंदोदरी मंदिर बनाया गया। इसी कारण इस बेटकी गांव में एक भी कुआं नहीं और सभी लोग पानी के लिए झरने के पानी पर निर्भर रहते हैं। ऐसा प्रसिद्ध और मशहूर मंदिर बेटकी गांव में आता है, जो मार्सेल पोंडा से लगभग 10 से 15 किलोमीटर की दूरी पर आता है। मंदिर को जिस वास्तुकला में बनाया गया उसे मंदोदरी मंदिर की खूबसूरती में और बढ़ोतरी हुई है। क्या है मंदोदरी मंदिर का धार्मिक महत्व? आध्यात्मिकता की दृष्टि से देखा जाए तो बेटकी गांव का मंदिर जो मंदोदरी मंदिर नाम से प्रसिद्ध है और गांव के लोगों की देवता देवी बेटकी है। कुछ लोगों का ऐसा भी भ्रम है कि यह मंदिर रावण की पत्नी मंदोदरी का है, लेकिन यह बात सच नहीं है। मंदोदरी का असली मतलब होता है उदर और पानी, यानी इस मंदिर में जिस देवता की पूजा की जाती है वो जल के देवता हैं जिनका पानी से जन्म हुआ है। धार्मिकता की दृष्टि से देखें तो गांव के भले के लिए जिन बच्चों ने अपनी जान दे दी, जिसके कारण गांव के लोगों को झरने का पानी मिल सका। जैसे हम पहले ही देख चुके हैं कि मंदोदरी मंदिर जल देवता का मंदिर है और जिन बच्चों ने अपनी जान की कुर्बानी दी उनके लिए मंदिर समर्पित है।
गांव का इतिहास हमें मंदिर की कहानी से रूबरू करता है। उन बच्चों के बलिदान के बाद ही जल देवता प्रसन्न हुए और तब से गांव में झरने का पानी आ सका। 2013 में इस प्रसिद्ध मंदोदरी मंदिर को 102 साल पूरे हो गए हैं। बेटकी गांव के लोगों के लिए मंदोदरी मंदिर एक तीर्थ यात्रा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण जगह है। उन्हें देवी के आशीर्वाद के कारण शीतल और शुद्ध झरने का जल लगातार मिलता रहता है और यही इस मंदिर की विशेषता है। जब भी आप मंदिर के दर्शन करने आएंगे तो झरने के जल को देखे बिना जा ही नहीं सकते। जहाँ गांव होता है वहाँ मंदिर होता है और जहाँ मंदिर होता है उस मंदिर की देवता की पूजा करने के लिए प्रसाद, फूल, नारियल और साथ में थोड़े से जल की आवश्यकता होती ही है, क्योंकि कई मंदिरों में जलाभिषेक तो किया ही जाता है। लेकिन इस बेटकी गांव में जाने के बाद आपकी जो सोच है वो पूरी तरह से बदल जाएगी, क्योंकि जब भी आप जल का इस्तेमाल करोगे तो आपको जल का कोई भी स्रोत नहीं मिलेगा सिवाय झरने का जल। इस गांव में आपको एक भी जगह पर कुआं देखने को नहीं मिलेगा। आपको हर जगह केवल यहाँ उस रहस्यमयी और चमत्कारिक झरने का पानी ही मिलेगा। वो ऐसा झरना है जिसका पानी कभी ख़त्म ही नहीं होता।
दोस्तों, इसी तरह की इंटरेस्टिंग और ऐतिहासिक जानकारी के लिए हमारा चैनल हिस्टोरिकल इंडियन को आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।